ख्वाजा की करम का ने एक सच्चा वाकिया विख्राग वा परिवार कैसे एक हो गया रिष्टों की नसीहत है घर घर की हकीकत है दिली शहर में छोटा सा परिवार एक था बीबी भी नेक दिल की थी शोहर भी नेक था सब कुछ था घर में उनके बस उलाद नहीं थी दोनों की खुदाने सुनी फरियाद नहीं थी पीरों फकीरों से मिले दर गाहों में गए वलियों के दर को चूमा बार गाहों में गए मजलूमों को खाना खिला खेरात बाटते बदले में एक बच्चे की सौगात मांगते रोते भी लगते दोनों थे अपने नसीब पर रहमत नहीं क्यों हो रही हम बद नसीब पर दर दर भटक के दोनों ने ही हार मान ली अपने मुकदरों की है इमार मान ली रिष्टों की नसीब है घर घर की हकीकत है हो करके गमजदा वो दोनों बैठे थे घर में कोई रास्ता न उनको आ रहा था नजर में दोनों ही एक दिन अनाथ आश्रम गए बच्चा गोद लेने का बना के मन गए बच्चा एक गोद लेके घर को आते हैं दोनों ही खुशी से ना फूले समाते हैं उनको जैसे खुशियों का खजाना मिल गया दोनों को जैसे जीने का बहाना मिल गया मापाप के साए में बेटा बढ़ने लगा था एक अच्छ से इस स्कूल में वो पढ़ने लगा था बेटे की हर खुशी में थी उन दोनों की खुशी कुछ भी वो मांगता तो मना करते ना कभी रिष्टों की नसीहत है घर घर की हकीकत है हाँ धीरे धीरे बेटे की बढ़ने लगी उमर उनकी परवरिश का उस पे यूं हुआ असर धीरे धीरे उसकी वो देखलीज आ गई आखों में शरम बातों में तमीज आ गई हर बात वाल देन की वो मानने लगा कारवार सारा वो सम्हालने लगा माँ बाप को खुशी थी की अउलाद नेक है बेटा हमारा नेक है लाखों में एक है होनी को मगर कौन यहां टाल सका है किसमत की समझ कौन यहां चाल सका है आफिस में काम करने वाली एक थी लड़की लड़की से एक रोज नजर लड़ गई उसकी रिष्टों की नसीहत है घर घर की हकीकत है नजरे हुई जो चार उनको प्यार हो गया कुछ ही दिनों में इतना एतवार हो गया आफिस के बाद दोनों साथ घूमने लगे सपनों में उड़ रहे आकाश चूमने लगे अब आओ उसकी माता पिता से मिलाते हैं उनके दिलों में क्या था आओ वो दिखाते हैं ममता ने देखो उनकी कैसा काम कर दिया घर बार कारोबार उसके नाम कर दिया अब आगे देखिये की बेटे ने क्या किया कोट में उस लड़की को पतनी बना लिया बेटे ने तोड़ डाला था माबाप का सपना माबाप ने सब दे दिया जो पास था अपना रिष्टों की नसीहत है घर घर की हकीकत है माबाप चर्चा कर रहे बेटे के ब्याह की सुन्दर सिबहू लाएंगे ये उनकी चाह थी लड़की को देखने के लिए जाना था कही माबाप सोचते थे घर में आएगी बहू खुशियों से घर के बाग को महका आएगी बहू बेटा बहू के साथ तभी घर में आता है पल भर में उनके घर में क्या से क्या हो जाता है मा को नहीं अकीन था पनी ही आँखों पर और बाप भी घरान था बेटे की बातों पर फिर बाप ने कहा कि हमको पहले बताते इस लड़की को ही ब्या करके घर में ले आते रिष्टों की नसीहत है घर घर की हकीकत है रिष्टों की नसीहत है घर घर की हकीकत है शादी किये उन दोनों को छे माह न गुजरे हर दिन ही उसकी बीवी के बढ़ने लगे नखरे जो काम करने वाले थे उनको भगा दिया और जाड़ू पोछे में ससुर जी को लगा दिया बेशर्म सी औरत वो हो गई थी बेहिसा सभी के आगे बैठ के पीने लगी शराम मा के समान सास से करवाती है वो काम दिन भर वो काम करती है मिलता नहीं आराम एक रात अपने कमरे में दोनों नशे में थे मा बाप थे भूके मगर दोनों मजे में थे दूबी नशे में बीबी ने शोहर से जो कहा सच मानिये किसी से भी ना जाएगा सुना रिष्टों की नसीहत है घर घर की हकीकत है हालत में नशे की जुबान खोलती है वो मा बाप को निकालो घर से बोलती है वो उन दोनों को तुम जाओ छोड़ आओ आशरम वरना तुम्हारे साथ में नहीं रहेंगे हम हसते हुए पती ने अपनी पतनी से कहा होने तो सुबह उनको छोड़ आओंगा वहा बाहर खड़ी थी मा उनकी बात सुन रही मा आज की उलाद के हालात सुन रही फट गया का लेजा था आखे बरस रही ममता भी खर चुकी थी सांसे अटक रही इस तन में मेरी सांसे अब भी चल रही है क्यों इस तन से मेरी जान ना निकल रही है क्यों रिष्टों की नसीहत है घर घर की हकीकत है रिष्टों की नसीहत है घर घर की हकीकत है सपने भिखर चुके थे दोनों सिसक रहे अपना जिने बनाया था वो अपने ना रहे दोनों की रो रहे थे अपने नसीब पर और आधी रात में वो चुपचाप बैठ कर रोते हैं दोनों और दिल में सोचते यही लाए जहां से थे इसे पहुचाएगा वही तु ही बता खुदा है मुकदर में क्या लिखा मैं पूछता हूँ तुझ से तू बता मेरी खता रोते हुए फिर दोनों ही घर से निकल पड़े और रास्ता जो भी मिला वो उस पे चल पड़े कल तक था कारुबार सारा जिनके हाथों में अब देखी ये तकदीर भटकते है रातों में रिष्टों की नसीहत है घर घर की हकीकत है बेटा बहू वो दोनों ही सो करके जब उठे पूरे घर में देखा पर माबाप ना दिखे बहू की बात छोड़ो बेटा हरान था माबाप के लिए थोड़ा परेशान था सोपे के उपर देखा एक पर चपड़ा था और बाप की लिखाई में कुछ उस पे लिखा था हमने तुमको आखरी सहारा माना था और अपने वंच का तुझे की नारा माना था घर बार छोड़ करके दोनों जा रहेंगे हम अपनी खताओं की सजा को पा लगे हैं हम हम इस तरह से बेटा तुमें भूल जाएंगे तुम ढूंड ना सकोगे इतनी दूर जाएंगे रिष्टों की नसीहत है घर घर की हकीकत है अब आगे किसमतों का आप खेल देखिये दोनों का एक बच्ची से मेल देखिये चलते चलते रुक गए ठक हार के दोनों फिर बैठ गए अपने मन को मार के दोनों चुप चाप दोनों बैठ के आशू बहा रहे और तर्द अपने अपने वो दोनों छुपा रहे रुकती है तबीकार एक सामने उनके दिखती है एक छोटी सी बच्ची सामने उनके बैटी ने पूछा उनसे कहां आपको जाना पहुचा मैं दुंगी वहा जहां आपको जाना बोला वो बैटी से रोना घर न ठिकाना कैसे बताएं बैटी हमको किधर है जाना रिष्टों की नसीहत है घर घर की हकीकत है रिष्टों की नसीहट है घर घर की हकीकत है वो लड़की अपनी गाड़ी से उतर के आ गई तकदीर जैसे दोनों की थी चल के आ गई लड़की ने कहा उनसे मेरे साथ तुम चलो मान लो हमारी दोनों साथ तुम चलो मैं भी हूँ अनात्मा बाप है नहीं रहती हूँ मैं अकेली कोई साथ है नहीं थोड़ी ये दूर पर यहां से है हमारा घर चलता है मेरा ढाबा मेरे घर के ही अंदर आ जाओ मेरे साथ मिल के साथ रहेंगे सुक हो या गम की रात मिल के साथ सहेंगे तुमको कसम हमारी देखो करना ना मना तुम जैसे मम्मी पापा मैं तो पाओंगी कहा रिष्टों की नसीहत है घर घर की हकीकत है बच्ची के साथ दोनों बैट कर चले गए किसमत की बात उसको सोच कर चले गए अब आईए दिखाते हैं बेटे बहुं का हाल घर बार सारा बन गया शौपिंग का जैसे माल पीने पिलाने का यारो दोर चल रहा बेशर्मियों का देखो कैसे शौर चल रहा बीवी किसी की है मगर बाह geen किसी की है शोहर किसी के है तो निगाहे किसी की है आने वाली नसले इनकी जाएंगी कहां मालूम नहीं ये ठीका न पाएंगी कहां उनसे तो अच्छा है कि ये उलाद ही न हो उलाद के लिए कोई फर्याद ही न हो रिष्टों की नसीहत है घर घर की हकीकत है अब बेटे बहू दोनों के हालात देखिये उस लड़की की जो असली थी आउकात देखिये शोहर के बाहर जाते लगी यार बुलाने अपना पुराना वाला लगी प्यार बुलाने एक रोज उसके यार संग में देखा पती ने कबसे ये चल रहा है इश्क पूछा पती ने ऐसे बनेगी बात न दल में समझ गई मौफी की बात छोड़ दो उल्टे उलज गई देखते गी देखते तक रार बढ़ गई उसको पती की हातों से जब मार पड़ गई थोड़ी सी शर्म बाकी थी वो भी निकल गई उस बेहया को देखी ये घर से निकल गई रिष्टों की नसीहत है घर घर की हकीकत है रिष्टों की नसीहत है घर घर की हकीकत है रह गया अकेला घर में कोई ना रहा माबाप का अब प्यार उसको याद आ रहा कुछ की दिनों में उसकी तो सूरत बदल गई और हो गया कमजोर वो हालत बिगड़ गई माबाप को वो याद करके रोने लगा है अपने गुनाह आशूं से दोने लगा है अपने गुनाहों से वो तोबा करने के लिए अज मेर आ गया वो सजदा करने के लिए ख्वाजा पियां की आ गया थवार गौह में वो पैटा रहता देर तकुन की पनाह में मापी वो मांगता थदर पे नाक रगडता पीरों पकीरों के वो जांके पाम पकडता रिष्टों की नसीहत है घर घर की हकीकत है अज मेर से मापाप को वो ढूंडने चला कदमों को आज बेटा उनका चूमने चला ख्वाजा पियां की लड़के पे यूं हो गई नजर अज मेरी जी की रहमतों का देखी ये असर वो लड़की जो उस रोज उनको घर ले आई थी लगती थी उनकी कोक की जब की पर आई थी बेटी को अपने हाथ से खाना खिलाती थी बिस्तर पे अपनी गोद में उसको सुलाती थी उस पच्ची को मा बाप का था प्यार मिल गया तनहा थी उसको खुशियों का संसार मिल गया खाना बनाते तीनों की ढवा चलाते थे सैलानी दूर दूर से खाने को आते थे दिष्टों की नसीहत है घर घर की हकीकत है बेटा तलाश ने चला मा बाप के निशा अब तक वो ढूंड आया था जाने कहां कहां शाम होने को चली थी भूक लग गई धाबे के आगे आके उसकी गाड़ी रुक गई बिगडी थी उसकी सूरत हालत खराब थी बीमार लग रहा था सूरत उदास थी बेचेन लग रहा था वो कुरसी पे बैठ कर माबाप थेरा सोई में उससे था बेखबर मा की नजर जो घूमी तो बेटे पे पड़ गई जो सोच चुकी थी ममता मा की वो उमड गई हां सच कहा गया है कि होती है ऐसी मा आुलाद के लिए तो बस दुआ है करती मा लिष्टों की नसीहत है घर घर की हकीकत है मा जानती थी बेटे के खाने की हर पसन हातों से अपने थाली सजाने लगी तुरन बोली पती से बेटा अपना खाने आया है बोला पती वो रूठ के किसने बुलाया है ये इतनी दूर इस शहर में कैसे आ गया किसने बताया उसको या किसने दिया पता थाली सजा के मा ने फिर बेटी से यूँ कहा ले जाओ उसके पास वो जो बैठा है वहाँ जो भी वो मांगे बेटी उसको प्यार से खिला वो तेरे भाई जैसा है दूलार से खिला बेटी न समझ पाई थी ये माजरा है क्या ना जाने आज मेरी मां को हो गया है क्या रिष्टों की नसीहत है घर घर की हकीकत है खाने की थाली बेटी ने टेबल पे रख दिया फिर प्यार से बोली की आप खाई ये भाईया जब हाथ में उठाया उसने पहला निवाला फिर चोक सा पड़ा वो खाना मुह में जो डाला स्वाद उसको खाने का पहचाना सा लगा खाना ये मां के हाथ का खजाना सा लगा खाना बनाया किसने ये बताई ये बहन अपनी रसोई मुझको भी दिखलाई ये बहन लड़की बोली कमी हो तो बोल दीजिये खा तो लीजिये भले ना मोल दीजिये इतना की बोल करके बहन वो चली गई फिर उसके पीछे पीछे वो भी आ गया वही रिष्टों की नसीहत है घर घर की हकीकत है विष्टों की नसीहट है घर घर की हकीकत है फिर जैसे नजर लड़के की माँ बाप पर गई उसके बदन से जैसे बिजली गुजर गई कैसे बताओं बन गए हालात क्या वहाँ कोई कलम उस बात का न कर सके बया आखों से हर किसी के बरसात हो रही ख्वाचा की करम से ये मुलाकात हो रही लड़की वो छोटी खड़ी खड़ी देख रही है क्या है ये माँ जरा वो यही सोच रही है मा पाप के पैरों में गिर के मांगता माफी मा रो मुझे सचाएं तो फिर भी है ना काफी लड़की ने कहा तू है मेरा लाड़ ला भैया आपास मेरे तेरी ले लू आज बलैया रिष्टों की नसीहत है घर घर की हकीकत है ख्वाजा का करम देखिये सब एक हो गए दिन हो चुके थे साफ सभी नेक हो गए उस लड़की को भी देखिये परिवार मिल गया मा बाप के संग खुशियों का संसार मिल गया उनकी बभूज और मूठ के घर छोड़ गई थी रिष्टा जो हमेशा के लिए तोड़ गई थी ख्वाजा के करम से उसे भी आ गई अकल बिगडी हुई जो पूरी थी फूरी गई बदल देखिये वो फिर से अपने घर में आ गई बहू वो नेक बन के दिलों में समा गई मा पाप ने बहू को दिल से माफ कर दिया ख्वाजा पिया ने देखो ये इनसाफ कर दिया रिष्टों की नसीहत है घर घर की हकीकत है